Friends, welcome to Avishka kitchen. आज हम बनाएँगे मटर पफ। ये बहुत ही आसान तरीके से घर पे बनती है, बच्चों हो या बड़ों सबको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम आटा लगा के तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने एक कप मैदा ले लिया है। इसमें एक चौथाई चम्मच हम कलौंजी डालेंगे। इसमें एक चौथाई चम्मच हम अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को ऐसे हाथ पे क्रश करके डालिए, इससे टेस्ट अच्छा आएगा। मैं अब एक चौथाई चम्मच हम नमक डाल देंगे। चार बड़े टेबल स्पून तेल डाल देंगे। आप चाहें तो इसे आटे से भी बना सकते हैं। मैं यहाँ मैदे का यूज़ की हूँ। और सभी चीज़ों को मिला लेंगे अच्छे से। देखिए अब ये मिल गया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सख्त आटा लगा लेंगे। हमें इसके लिए सख्त आटा ही चाहिए, हमें गीला आटा नहीं चाहिए, नहीं तो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। थोड़ा पानी डाल के हम आटा गूँथ के तैयार करेंगे। और ये देखिए आटा लग के तैयार हो गया है। अब हम इसे ढक के बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये सेट हो जाए। और देखिए मैं ढक के छोड़ दूँगी बीस मिनट के लिए। अब भी ऐसे छोड़ दें। अब हम स्टफिंग तैयार करते हैं। तो मैं इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालूँगी। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें हम इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरा को चटकने तक का वेट करेंगे। देखिए अब जीरा हो गया। अब हम इसमें एक प्याज और दो हरी मिर्च डाल देंगे। इसको भी हम भून लेंगे अच्छे से। और इसके भूनने के बाद अब हम इसमें एक एक कप हरी मटर डालेंगे और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए अब इसे हम भून रहे हैं। मटर भून गई है। अब हम इसमें एक आलू डालेंगे। एक बड़े साइज़ का आलू मैं यहाँ काट के छोटे छोटे कट कर ली हूँ और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद अब हम इसमें चम्मच लहसुन ऐड करेंगे और हम उसे भी अच्छे से भून लेंगे। मैंने लहसुन को ऐसे कूट लिया है, आप चाहें तो कट करके भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हम डालेंगे हल्दी और चाट मसाला एक चौथाई चम्मच, नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। मैं इसमें एक चौथाई चम्मच डाली हूँ। गरम मसाला एक बड़े चम्मच और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला के ढक के दस मिनट के लिए इसको पका लेंगे। दस मिनट बाद देखिए अब ये पक गया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। यह मैश हो गया है, स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। चलिए आइए अब हम मटर के पफ बनाना शुरू करते हैं। देखिए बीस मिनट हो गया, आटा भी सेट हो गया है। आटे को अच्छे से मसल लेंगे। मसलने के बाद हम हम एक लोई लेंगे और इसे लंबा और पतला बेल लेंगे। हम इसे लंबा और पतला बेल के एक शीट तैयार करेंगे। देखिए बेल के शीट तैयार हो गई है। अब हम इसे चारों तरफ से कट कर लेंगे। शीट काट कर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसमें इसके ऊपर स्टफिंग रखेंगे। दूसरी सीट को उठाएँगे और इसके ऊपर रख देंगे। रख के इसको अच्छे से चिपकाएँगे चारों ओर से इसे अच्छे तरीके से चिपकाना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि इसे चारों तरफ़ से अच्छे से हाथ से दबा के चिपकाना है। उसके बाद एक फोक की मदद से हम इस पर डिज़ाइन बनाएँगे और उससे अच्छे से चिपक भी जाएगा और अच्छा डिज़ाइन भी आएगा। फोक की मदद से हमें डिज़ाइन बनानी है और ऐसे चिपकाना है इसको। चारों तरफ़ हम इस फोक की मदद से ही डिज़ाइन बना लेंगे और इसको चिपका लेंगे। ये देखने में अच्छा भी मटर के पफ बन के तैयार हो गए हैं। ऐसे ही हम सारे मटर के पफ बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए सारे मटर के पफ मैंने बना के तैयार कर लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैं तेल गरम कर ली हूँ। तेल को मीडियम फ्लेम पे ही गरम करना है और सारे पफ को मीडियम फ्लेम पे ही तलना है। हमें हाई फ्लेम पे नहीं तलना। फ्लेम पे तलने से पफ बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे तलेंगे तो ये बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक क्रिस्पी नहीं रहेंगे। ये मटर के पफ तल के तैयार हो गए हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं ये। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें और आप इसे बना के वन मंथ तक स्टोर करके रख भी सकते हैं। मेरी वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you for watching.